Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. So friends, thirty important question discuss करेंगे जो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी से हैं। आपको अपना इवेल्युएशन करना है कि कितने क्वेश्चन आप सही करते हो और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं आउट ऑफ थर्टी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं आज की क्लास को। क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, देन इसका आंसर आपको लगाना है। पहला क्वेश्चन है, बालक का विकास परिवर्तनशील होता है जो गुणात्मक तथा परिमाणात्मक दो रूपों में होता है। बालक के विकास में होने वाले गुणात्मक परिवर्तन का अंग नहीं है। सीखने की क्षमता में परिवर्तन, शरीर के भीतरी अंगों में परिवर्तन, सांवेगिक नियंत्रण में परिवर्तन या भाषा को सीखने की क्षमता में परिवर्तन। हाँ जी, तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आंसर जो है हमारा सही हो जाएगा जो गुणात्मक परिवर्तन का अंग नहीं है, जो नहीं में पूछा है, तो राइट आंसर होगा कि सांवेगिक नियंत्रण में परिवर्तन। ठीक है डियर, तो यहाँ पर आंसर हमारा सही होगा सेकंड आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विकास की किस अवस्था को मनोवैज्ञानिकों ने गिरोह अवस्था यानी गैंग एज कहा है? शैशवावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था या किशोरावस्था। तो ये जो स्टेज होती है ना डियर, यानी जिसको हम कहते हैं छः से बारह वर्ष तक की अवस्था है ना, जो बाल्यावस्था होती है, तो इसके बाद की अवस्था को मनोवैज्ञानिकों ने गिरोह अवस्था कहा है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर हमारा उत्तर बाल्यावस्था। ठीक है, तो थर्ड आंसर यहाँ पर सही है। अगला जो है, डिसग्राफिया संबंधित है, गणित संबंधी विकार, लेखन संबंधी विकार, पढ़ने संबंधी विकार या भाषा संबंधी विकार। तो डिसग्राफिया यानी जिन बच्चों को लिखने में प्रॉब्लम होती है, लिखने से रिलेटेड होती है ये अशक्तता, तो उसको कहा जाता है डिसग्राफिया। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, भाषा को उपयुक्त तरीके से परिभाषित किया जा सकता है क्योंकि जैविक विकास का परिणाम है, अनुभवों को प्रकट करने का उत्तम उपाय है, उत्तम समस्या समाधान की दिशा में एक कदम है या आत्म उन्नति का माध्यम है। तो भाषा को उपयुक्त तरीके से परिभाषित किया जा सकता है क्योंकि भाषा के द्वारा व्यक्ति क्या करता है, अपने अनुभवों को प्रकट करता है, है ना। तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा हमारा, अनुभवों को प्रकट करने का उत्तम उपाय है। क्लियर। तो आंसर सही हो जाएगा हमारा थर्ड आंसर, यानी मतलब यहाँ पर सेकंड लिख लो आप, ठीक है, ये थोड़ी नंबरिंग में प्रॉब्लम है। तो आंसर सही होगा हमारा अनुभवों को प्रकट करने का उत्तम उपाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में पढ़ाना बेहतर होता है क्योंकि इससे बच्चों में आत्मविश्वास विकसित होता है, इससे अधिगम सरल हो जाता है, यह बौद्धिक विकास में सहायक है या इससे बच्चों को स्वाभाविक वातावरण में सीखने में सहायता मिलती है।
तो फिफ्थ का आंसर यहाँ पर सही होगा कि इससे जो है बच्चों को स्वाभाविक वातावरण में सीखने में सहायता मिलती है। फोर्थ आंसर यहाँ पर सही है। एक शिक्षिका कभी भी प्रश्नों का उत्तर स्वयं नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चाएं और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह सिद्धांत निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित है? शिक्षण सामग्री के उचित संगठन पर, एक अच्छा उदाहरण स्थापित करने और एक रोल मॉडल बनने पर, सीखने की तत्परता या सक्रिय भागीदारिता। तो इसका राइट आंसर होगा, तो देखिए ये सक्रिय भागीदारिता जो होती है ना, एक्टिव पार्टिसिपेशन बच्चों को प्रश्न का उत्तर देने के लिए, या जो ग्रुप डिस्कशन होती है, या शिक्षक पर डिपेंड होने की बजाय जो है सहयोगी शिक्षण को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा हमारा फोर्थ आंसर। ठीक है। निम्न में से मैस्लो द्वारा बताई गई बालकों की मूल आवश्यकताएं हैं ज्ञान संबंधी आवश्यकताएं, न्यूनता अभिप्रेरक आवश्यकताएं, बोध संबंधी आवश्यकताएं या आत्मविकास संबंधी आवश्यकताएं। तो अब्राहम मास्लो जो थे इन्होंने आवश्यकता के कई स्तर बताए थे, जिन्हें जो है व्यक्ति व्यक्तिगत पूर्णता के स्तर तक पहुंचने के लिए एक व्यक्ति को पूरा करने का जो है प्रयत्न करना पड़ता है। तो मास्लो ने जो है आत्मविश आत्मविकास संबंधी आवश्यकता को पूरा या आत्म संबंधी जो विकास है, ठीक है, उससे संबंधी जो आवश्यकता है वो बालकों की मूल आवश्यकता इन्होंने बताया है। तो सेवन का आंसर सही हो जाएगा हमारा फोर्थ आंसर। ठीक है। मानसिक रूप से विकलांग बच्चे की पहचान नहीं है कान की बनावट, सीमित संप्रेषण, आत्मविश्वास की कमी या आत्म अवलोकन। तो मानसिक रूप से विकलांग बच्चे की पहचान नहीं है। तो राइट आंसर होगा हमारा कान की बनावट, क्योंकि डियर ये शारीरिक विकलांग से रिलेटेड है। ठीक है, क्योंकि जिन बच्चों की बुद्धि लब्धि जो कम होती है ना वो मानसिक रूप से विकलांग होती हैं, लेकिन कान की बनावट जो है ये फिजिकली ये डिसेबल जो है, है ना, ये शारीरिक विकलांगता है। तो फर्स्ट आंसर यहाँ पर सही होगा जो नहीं में पूछा था। वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तु व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था या संवेदी प्रेरक अवस्था। तो नाइन का आंसर सही हो जाएगा। तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, ठीक है, सात से ग्यारह वर्ष की जो अवस्था है, इस अवस्था में बच्चा वस्तुओं और घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करने लगता है। क्लियर। और इस अवस्था में बच्चे का जो चिंतन होता है वो अधिक तर्कसंगत और क्रमबद्ध होना प्रारंभ होता है। क्लियर। तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था।
टर्मन ने साबित किया कि प्रतिभाशाली बच्चे वयस्क होने पर मानसिक रोगों के प्रति अति संवेदनशील होते हैं। बौद्धिक स्तर परीक्षा में औसतन वयस्कों के बराबर अंक प्राप्त करते हैं। युवा काल के दौरान सफल रहते हैं, लेकिन वयस्क काल के दौरान अपनी संभावनाओं तक पहुंचने में असफल रहते हैं या सामान्यतः वयस्क होने पर आमतौर पर अपने चुने हुए पेशे में सफल रहते हैं। तो टर्मन ने क्या कहा है, ऐसे बालक जो अपनी श्रेष्ठ क्षमता और क्रियात्मक योग्यता के बल पर उच्च उपलब्धि प्राप्त करते हैं, तो ये कहा है टर्मन ने कि वह वयस्क होने पर आमतौर पर अपने चुने हुए पेशे में, यानी जो भी वो प्रोफेशन चुनते हैं उसमें सक्सेस होते हैं। ओके, तो आंसर सही हो जाएगा हमारा फोर्थ आंसर। अधिगम अनुभवों को इस प्रकार से आयोजित किया जाना चाहिए जिससे अधिगम को सार्थक बनाया जा सके। निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम अनुभव बच्चे के लिए सार्थक अधिगम को सुगम नहीं बनाता है? विषय वस्तु पर प्रश्न बनाना, विषय पर चर्चा और वाद विवाद करना, या विषय पर प्रस्तुतिकरण करना, या विषय वस्तु की केवल याद करने के आधार पर पुनरावृत्ति। तो सुगम नहीं बनाता है, नेगेटिव में बताना है हमें। इलेवन का आंसर सही हो जाएगा। आपको पता है केवल वाला जो ऑप्शन होता है वो नेगेटिव होता है, ठीक है। तो फोर्थ आंसर जो है यहाँ पर हमारा सही है। एक विद्यार्थी उच्च स्तरीय सृजनशील रंगमंचीय कलाकार बनना चाहता है, उसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपाय सबसे कम प्रेरक होगा? सबसे कम की बात यहाँ पर हो रखी है, तो ऑप्शन देख लीजिए। छात्र को राज्य स्तरीय प्रतियोगिता को जीतने का प्रयास करना चाहिए जो उसके लिए छात्रवृत्ति सुनिश्चित करेगा। छात्रों को अपने थिएटर कलाकार साथियों के साथ सहानुभूति, सौहार्दपूर्ण और सहयोगी संबंधों का विकास करना चाहिए। छात्र को उन नाटकीय कौशलों में अधिक समय देना चाहिए जिसे करके वह अधिक सुख पाता हो, या दुनिया छात्र को दुनिया के सबसे अच्छे थिएटर कलाकारों के प्रदर्शन के बारे में पढ़ने और सीखने की कोशिश करनी चाहिए। तो सबसे कम प्रेरक जो होगा वो आपको बताना है। वीडियो को पॉज कर लीजिए। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा कि छात्र को राज्य स्तरीय प्रतियोगिता को जीतने का प्रयास करना चाहिए जो उसके लिए छात्रवृत्ति सुनिश्चित करेगा। ओके, तो आंसर सही हो जाएगा हमारा फर्स्ट आंसर। देखिए, राज्य स्तर पर प्रतियोगिता जीतने का प्रयास करना जो है ये कम प्रेरक उपाय है, क्योंकि इंटरनली अगर मोटिवेटेड है बच्चा, है ना, वो अधिक तत्परता से वो सीखते हैं और इस स्तर पर ये जो विषय है वो विद्यार्थियों की आवश्यकता सिद्धांत से संबंधित है, जबकि आत्मसंतुष्टि या आत्मसम्मान के लिए वह कार्य करता है। तो आंसर सही हो जाएगा हमारा फर्स्ट आंसर। ऐसे बालक जो सामाजिक संबंधों में सर्वाधिक नकारात्मक गुणों का प्रदर्शन करते हैं, उदाहरण के लिए आज्ञा न मानना आदि के व्यवहार किया जाना चाहिए। उसे आदेश देना बंद कर दिया जाए। उसके इस व्यवहार को विकास की स्वाभाविक घटना समझकर ध्यान नहीं दिया जाए। उस पर काफ़ी दबाव डाला जाए जिससे वह कक्षा के अन्य शिक्षार्थियों की तरह आज्ञा का पालन करना सीख जाए, या उसके प्रत्येक कार्य की प्रशंसा की जाए ताकि वह सकारात्मक साथ व्यवहार ग्रहण कर ले।
तो देखिए समाजीकरण क्या है, बच्चों को सामाजिक प्राणी बनाता है, है ना, सामाजिक संबंध का निर्माण करता है। लेकिन कई बार बच्चा झूठ बोलता है, परमिशन, है ना, आज्ञा नहीं मानता है, नेगेटिव गुण का प्रदर्शन करता है, तो ऐसे बच्चों की लगातार जो है प्रशंसा की जानी चाहिए, है ना। उनको जो है मतलब कि कोई भी अगर वो अच्छा काम करते हैं तो उसको प्रेज़ करना चाहिए, है ना। तो उससे ही जो है अल्टीमेटली उनमें सकारात्मक जो है व्यवहार अपने आप वो अपना लेगा। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा हमारा फोर्थ आंसर। बाल केंद्रित शिक्षण का आशय है शिक्षण में शिक्षार्थियों का पूर्ण सहयोग लेना, सभी शिक्षार्थियों को निःशुल्क शिक्षा देना, शिक्षार्थियों को मनमानी करने की छूट देना या प्रत्येक शिक्षार्थी की आवश्यकताओं का ध्यान रखना। तो 14 का आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। बच्चे के संपूर्ण विकास का ध्यान रखा जाता है। आज की जो शिक्षा है और बच्चे की रुचि आवश्यकता को ध्यान में रखकर ही शिक्षा प्रोवाइड कराई जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर हमारा फोर्थ आंसर। आप ना डियर वीडियो को पॉज कर लिया करो और फिर अपना आंसर लगाया करो, ठीक है। मानव बुद्धि में आनुवंशिकता की भूमिका से संबंधित सर्वोत्तम संक्षिप्त कथन या निष्कर्ष है। आनुवंशिकता बुद्धि की ऊपरी सीमाएं तय कर सकती है, आनुवंशिकता बुद्धि की निचली सीमाएं तय कर सकती है। बुद्धि व्यक्ति के आनुवंशिक गुणों से लगभग पूरी तरह से संबंधित है या मातृ संबंधियों के बीच बौद्धिक स्तर के अंकों में पितृ संबंधियों के बीच बौद्धिक स्तर पर अंकों की अपेक्षा अपेक्षा की अधिक समानता होती है। तो 15 का आंसर होगा चाइल्ड डेवलपमेंट के प्रोसेस को जो है इंटरनली और जो एक्सटर्नली जो है कारण प्रभावित करते हैं। इंटरनली होता है डियर उनकी हेरिडिटी, जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आ, जो हमें मिलते हैं, और आनुवंशिकता जो है मानव बुद्धि की ऊपरी सीमा तय करती है। आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर फर्स्ट आंसर। जब बालक अपने ज्ञान एवं अनुभव के माध्यम से किसी समस्या के प्रत्येक पहलू को जानने लगता है तो वह समाधान खोज लेता है, अनुभव का, स्वयं का, बच्चे का या इनमें से कोई नहीं। तो 16 का आंसर होगा जब बच्चा ज्ञान और एक्सपीरियंस के माध्यम से समस्या के हर पहलू को समझता है और स्वयं का समाधान जो है खोज लेता है, है ना। 16 का आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर। कौन सा, किसके माध्यम से, तो वह समस्या खोज लेता है, है ना। तो राइट आंसर यहाँ पर हमारा हो जाएगा डियर, वो है स्वयं का, ठीक है। तो थर्ड आंसर यहाँ पर सही है। ये वाला डियर, ये वाला थर्ड है, नंबरिंग थोड़ी आगे पीछे हो जाती है, लेकिन ये वाला स्वयं का, तो आप चाहे इसको थर्ड लगा लो या इसको सेकंड लगा लो, लेकिन उत्तर सही है स्वयं का।
चिंतन का प्रवाह विशिष्ट तथ्यों से सामान्य सिद्धांतों की ओर होता है, निगमनात्मक, आगमनात्मक, अपसारी या अभिसारी। तो यहाँ पर बात हुई है चिंतन का प्रवाह विशिष्ट तथ्यों से, विशिष्ट तथ्यों से सामान्य तथ्यों की ओर, तो वो जाता है आगमनात्मक। ठीक है, सेकंड आंसर सही है। सामाजिक और राष्ट्रीय स्तर पर बहुभाषिकता एक महत्वपूर्ण संसाधन है। बालकों में द्विभाषिक क्षमता सार्थक होती है। सामाजिक सहिष्णुता, संज्ञानात्मक बुद्धि, बौद्धिक उपलब्धि या उपरोक्त सभी। तो 18 का आंसर जो है, भारत जो है एक बहुभाषी देश है और सामाजिक और राष्ट्रीय स्तर पर ये एक संसाधन के रूप में कार्य करती है। ठीक है, तो 18 का आंसर सही हो जाएगा उपरोक्त सभी। विविध मनोवैज्ञानिकों के आंकड़ों से पता चलता है कि शिक्षार्थी के स्तर को बढ़ाने में अलग-अलग तरीकों से सीखते हैं और सीखे हुए की जांच की उनकी प्रस्तुति भी अलग-अलग होती है, अतः उनका आंकलन होना चाहिए। केवल मौखिक परीक्षा के माध्यम से, केवल लिखित परीक्षा के माध्यम से, लिखित परीक्षा के बहुविध माध्यमों से या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो लगातार आंकलन किया जाता है शिक्षण प्रक्रिया में और डिफरेंट आंकड़ों से पता चलता है कि बच्चे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से सीखते हैं, उनकी जांच की प्रस्तुति भी जो है डिफरेंट तरीके से होती है। तो ऐसी स्थिति में लिखित परीक्षा के साथ जो है बहुविध माध्यम से बेहतर आंकलन किया जा सकता है। ओके, शिक्षार्थियों के निष्पादन को जानने हेतु यानी परफॉर्मेंस को जानने हेतु जांचने हेतु उपलब्धि परीक्षण मापता है। किसी निश्चित कार्य क्षेत्र में शिक्षार्थियों द्वारा अर्जित किए गए ज्ञान और कौशल को, विभिन्न कार्य क्षेत्रों में शिक्षार्थियों द्वारा अर्जित किए गए ज्ञान और कौशल को, शिक्षार्थियों द्वारा पाठ्य पुस्तक के विषय में अर्जित किए गए ज्ञान एवं कौशल को, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ट्वेंटी का आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। उपलब्धि परीक्षण यानी अचीवमेंट टेस्ट जो होते हैं, किसी निश्चित कार्य क्षेत्र में शिक्षार्थियों द्वारा जो अर्जित किया है ज्ञान, जो भी ज्ञान कौशल के निष्पादन यानी ज्ञान को जो सीखा है उन्होंने, ग्रहण किया है, उसके परफॉर्मेंस की परीक्षण प्रणाली है। तो ट्वेंटी का आंसर सही हो जाएगा हमारा फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट इज, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन शिक्षकों के लिए उपयोगी है क्योंकि यह शिक्षक को आत्मसंतुष्टि प्रदान करता है। इससे वह परीक्षा उत्तीर्ण कर उपाधि प्राप्त कर सकता है। इसकी सहायता से वह अपने शिक्षण को प्रभावी बना सकता है या इसका प्रयोग वह दूसरों को प्रभावित करने के लिए करता है। तो 21 में आंसर यहाँ पर सही होगा। शिक्षा मनोविज्ञान एक ऐसा विषय है जिसमें शिक्षक को ये बताया जाता है कि बच्चों को जो है क्या पढ़ाया जाए, कैसे पढ़ाया जाए, किसके माध्यम से पढ़ाया जाए और किस तरह से वो अपने शिक्षण को प्रभावी बना सकता है। तो आंसर सही हो जाएगा हमारा थर्ड आंसर।
सुरेश ने विद्यालय के दोस्तों के साथ पिकनिक पर जाने की योजना बनाई। उसने श्याम के साथ योजना की चर्चा, जो इससे सहमत नहीं है। श्याम सोचता है कि नियमों को बहुमत के अनुसार संशोधित किया जा सकता है। पियाजे द्वारा इस प्रकार असहमत होने की प्रक्रिया को निम्न में से किसे संदर्भित किया गया है? संज्ञानात्मक अपरिपक्वता, सहयोग की नैतिकता, प्रतिक्रिया या विषमतांत्रिक नैतिकता। तो देखिए आंसर जो है सही होगा। पाँच से बारह वर्ष की जो अवस्था होती है डियर, वो होती है आपकी बाल्यावस्था। इस काल में जो है बच्चे क्या करते हैं, पढ़ाई में रुचि लेते हैं, तर्क शक्ति और चिंतन का विकास इनमें होने लगता है और प्रतिभा की झलक देखने को यहाँ पर मिलती है, है ना। तो यहाँ पर जो है आर्गुमेंट हो रहा है, है ना, आर्गुमेंट हो रहा है ना, तो ये कहलाता है सहयोग की नैतिकता। क्लियर? तो राइट आंसर होगा हमारा थर्ड आंसर। थर्ड आंसर सही है। मानसिक रूप से पिछड़े बालकों की समस्या निम्न में से नहीं है। नेगेटिव में बताना है। शारीरिक विकास की समस्याएं, संवेगात्मक समस्याएं, परिवार में समायोजित होते हैं या स्कूल में समायोजन की समस्या। तो ऐसे बालक जो अपनी आयु वर्ग के दूसरे बच्चों की कंपैरिजन जो है कम उपलब्धि प्राप्त करते हैं तो वो बैकवर्ड बच्चे होते हैं, पिछड़े बच्चे। ऐसे बच्चे जो हैं मेंटली पिछड़ जाते हैं और इनमें जो है फिजिकल डेवलपमेंट की समस्या होती है, परंतु परिवार में समायोजित होने में इनको कोई समस्या नहीं होती। तो थर्ड आंसर जो है यहाँ पर सही है, क्योंकि ये परिवार में समायोजित हो जाते हैं, है ना। तो थर्ड आंसर जो है यहाँ पर हमारा सही है। असमर्थ बालकों को समर्थ बालकों के साथ शिक्षा उपलब्ध कराकर एक उचित शैक्षिक वातावरण का निर्माण करने में सहायक है। समावेशी शिक्षा, काम केंद्रित शिक्षा, विभक्त शिक्षा या शिक्षक केंद्रित शिक्षा। तो देखिए समावेशी शिक्षा क्या कहती है, इंक्लूसिव एजुकेशन, कि समाज के सभी वर्गों के बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा में समाविष्ट कर उन्हें शिक्षा का समान अवसर उपलब्ध कराना। ऐसे बच्चों को असमर्थ बालकों के साथ जो है, समर्थ बच्चों को असमर्थ बच्चों के साथ ही शिक्षा प्रोवाइड करानी है और उचित शैक्षिक वातावरण का निर्माण करना है। तो फर्स्ट आंसर यहाँ पर सही है। बालकों का रचनात्मक आंकलन करने हेतु उचित उपकरण नहीं है, नहीं बताना। मौखिक प्रश्न, खेल, दत्त कार्य या सत्र परीक्षा। तो बच्चों का आपको पता है टाइम टाइम पर मूल्यांकन किया जाता है, कई विधियां अपनाई जाती हैं, जिसमें से एक है सत्र परीक्षा, जो रचनात्मक आंकलन के लिए नहीं है बल्कि ये शैक्षिक आंकलन के लिए है। ओके, तो आंसर सही हो जाएगा फोर्थ आंसर जो नहीं मैं पूछा था। सातवीं कक्षा के मूक बाधित विद्यार्थी के साथ सामान्य रूप से व्यवहार करना चाहिए, के साथ कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए, को निचले स्तर के कार्य करने हेतु प्रेरित करना चाहिए या कि शिक्षा व्यवस्था सामान्य विद्यार्थियों के साथ नहीं करनी चाहिए।
तो देखिए, मूक बाधित विद्यार्थी वे बच्चे होते हैं जिन्हें बोलने में समस्या होती है, तो ऐसे बच्चों के साथ सामान्य रूप से व्यवहार करना चाहिए। तो फर्स्ट आंसर यहाँ पर सही है। वह अधिगम जो बालक में किसी वस्तु या घटना को एक वर्ग के रूप में अनुक्रिया करने के लिए संभव बनाता है कहलाता है। विभेदात्मक अधिगम, शाब्दिक साहचर्य अधिगम, संप्रत्यय अधिगम या समस्या समाधान अधिगम। तो 27 का आंसर जो है वो है संप्रत्यय अधिगम। सीखने की वह विधि है जो बच्चे में किसी किसी वस्तु या घटना को एक वर्ग के रूप में अनुक्रिया करने के लिए संभव बनाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड आंसर। बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से किस कथन से वाइगोत्स्की सहमत होते हैं? तो वाइगोत्स्की किस कथन से सहमत होते हैं? तो एक बार क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। वाइगोत्स्की जो थे, इन्होंने जो है सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत दिया था, रूस के मनोवैज्ञानिक थे। इन्होंने ना मोस्टली समाज, सांस्कृतिक और भाषा विकास पर बल दिया था। इसके अनुसार क्या था, ये इंपॉर्टेंट होता है कि अधिगम जो है सामाजिक अंत संबंधों के माध्यम से होता है कि भी जितना ज़्यादा बच्चे इंटरेक्शन करेंगे उतना ज़्यादा जो है उनमें विकास होगा, भाषा का विकास होगा। तो सामाजिक कौशल बच्चों के व्यक्तित्व के निर्माण में सहायक होता है। तो ये कहा था वाइगोत्स्की ने और इस बात से ये सहमत थे। तो थर्ड आंसर यहाँ पर सही है। प्रतिभाशाली बालकों की समस्या निम्न में से नहीं है। नेगेटिव में बताना है जो नहीं है। समाज में समायोजन, लापरवाही, सुस्ती, अभियान का विकास या उत्तम बुद्धि का सही प्रयोग। तो प्रतिभाशाली बालकों की समस्या इनमें से जो नहीं है, ऐसे बालक जो अपनी श्रेष्ठ क्षमता और क्रियात्मक योग्यता के बल पर शैक्षिक उपलब्धियों में जो है उच्च स्थान प्राप्त करते हैं, वो टैलेंटेड बच्चे होते हैं और ऐसे बालकों में समाज से समायोजन करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो आंसर सही हो जाएगा हमारा 29 का वो है, रुको डियर, इसमें पूछा है कि प्रतिभाशाली बालकों की समस्या निम्न में से नहीं है, लापरवाही, सुस्ती। ठीक है, तो आंसर यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, वो है हमारा थर्ड आंसर। ठीक है, जो समस्या नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, सृजनात्मक शिक्षार्थियों की शिक्षण व्यवस्था हेतु जो है शिक्षक को चाहिए कि वह रचनात्मक आलोचना की क्षमता विकसित करे, वस्तुओं एवं विचारों का जोड़ तोड़, विवादात्मक प्रश्न न पूछे या शिक्षार्थियों में आत्म आत्म अभिव्यक्ति की आदत न डालें। तो क्या सही आंसर होगा?
तो आंसर सही हो जाएगा हमारा थर्टी का, वो है फर्स्ट आंसर। ऐसे बालक जो हमेशा नई वस्तु को क्रिएट करते हैं, ये कैसे बच्चे होते हैं? क्रिएटिव बच्चे होते हैं, कुछ हटकर सोचते हैं, है ना। तो आंसर सही होगा हमारा फर्स्ट आंसर। तो डियर, ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपके कितने सही हुए हैं कमेंट में आप बताइएगा, ठीक है, कितने क्वेश्चन आपने जो है सही कर लिए हैं। ओके, तो कैसे लगे आपको ये क्वेश्चन प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर कीजिएगा वीडियो को। Okay, so thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।